हाँ Shivani, उसने तुम्हारे भैया पर हाथ उठाया, तुम्हारे भैया पर।
उसकी इतनी हिम्मत, आज हम उसे नहीं छोड़ेंगे।
रुको, उससे झगड़ा करने का कोई फायदा नहीं है बेटा।
फायदा होगा आंटी, उसे उसकी औकात का एहसास दिलाना बहुत जरूरी है।
Shivani, तुमने उसे उसकी औकात पहले भी दिखा दी, कोई फायदा नहीं। वो ढीठ हो चुका है, हमारी बातों का उस पर कोई असर नहीं पड़ रहा है। हमारे कहने पर वो अपनी हद में नहीं आएगा।
Shivani बेटा, उसके खेल को समझो, उसे उसी के अंदाज में मात दो। वो सीधा तुम्हारे पास आकर तुम्हें दुखी नहीं करता है, बल्कि तुम्हारे परिवार वालों की जिंदगी तबाह कर कर तुम्हें नीचा दिखाएगा। Shivani, जैसा सलूक वो तुम्हारे परिवार से करता है, वैसा ही सलूक तुम उसके परिवार के साथ करो।
पर हम ऐसा कैसे कर सकते हैं आंटी? उसके परिवार वालों ने कभी भी हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ा। वो लोग तो बेचारे बहुत अच्छे हैं आंटी।
तो क्या हम बुरे? हमने क्या बिगाड़ा है रघु का, जो रोज अलग अलग बहानों से हमारी बेइज्जती करता है? तुम्हारे भैया ने रघु का क्या बिगाड़ा है, जो कभी भी उठकर उन्हें घर से बाहर निकालने की धमकी दे देता है, या तो कभी भी उन पर हाथ उठा देता है। बोलो Shivani, क्या उनके साथ और हमारे साथ ऐसा सुलूक होना चाहिए? बोलो Shivani.
माँ,
अरे तू सोई नहीं अभी तक?
माँ, मुझे नींद नहीं आ रही है।
काहे हो बेटा?
माँ, मेरे पापा कभी भी नहीं आएंगे।
ऐसा क्यों कह रही है छोरी?
मैंने सोचा था कि वो मेरे बर्थडे पर आएंगे ढेर सारे गिफ्ट लेकर, पर वो नहीं आए। मैं उनको बहुत मिस कर रही हूँ।
ऐसा नहीं कहते बेटा, थारे पापा एक दिन जरूर आवेंगे, तू देख ले। चल अब सो जा, आंखें बंद कर।
आज रघु ने तुम्हारे भैया पे हाथ उठाया।
आज उसने हवेली में आकर तुम्हारे भैया का गिरेबान पकड़कर निशी को किडनैप करने का इल्जाम लगाया है।
उसके खेल को समझो, वो सीधा तुम्हारे पास आकर तुम्हें दुखी नहीं करता, बल्कि तुम्हारे परिवार वालों की जिंदगी तबाह कर कर तुम्हें नीचा दिखाएगा।
तुम्हारे भैया ने रघु का क्या बिगाड़ा जो कभी भी उठकर उन्हें घर से बाहर निकालने की धमकी दे देता है या तो कभी भी उन पर हाथ उठा देता है।
जैसा सलूक वो तुम्हारे परिवार से करता है, वैसा ही सलूक तुम उसके परिवार के साथ करो।
अगर हम भी वही करेंगे जो रघु कर रहा है, तो फर्क क्या रह जाएगा हम में और उसमें? हम उसकी तरह इतना नीचे नहीं गिर सकते। हम रघु को माफ नहीं कर सकते और उसकी एक ही सजा हम उसके परिवार वालों को भी नहीं दे सकते, कभी नहीं।
लो, यो उम्र में इतना नाचने की काई जरूरत थी, थक गए ना?
अरे माँ जी, बाबूजी थोड़ी ना थके, हमने तो आज कितना एंजॉय किया। निशी का बर्थडे तो इस घर का बेस्टेस्ट बर्थडे बन गया।
यो सब बीबी जी की वजह से हुआ है।
अरे ये तो अभी सिर्फ शुरुआत है, आगे आगे देखना क्या क्या होता है इस बेबी जी की वजह से। हर दिन जश्न का दिन होवेगा, हर दिन। लता, मारे को तो बेबी जी में अपनी बहू नजर आवे है ना, लेकिन सोने के अंडे देने वाली बहू।
भले ही अभी उस पर फजूल पैसा खर्चा हो रहा है, लेकिन उसको खुश रखने में ही हम सबकी भलाई है, क्योंकि बेबी जी अपने लिए ऐसा एफडी है जो 3 महीने बाद टूटेगा ना तो इतना पैसा बरसेगा, इतना पैसा बरसेगा कि समझ में नहीं आवेगा कि कैसा पैसा खर्चा करे।
अरे बेबी जी, कुछ चाहिए था कहीं? थे समझते कहीं नहीं? बेबी जी ई घर को हिस्सो है, इसलिए नहीं कि उनके पास पैसा है, बल्कि इसलिए कि हम लोगों का रिश्ता है उनके साथ। ई के वास्ते वो इतना कुछ करती है अपने घर के वास्ते। आपसे विनती है, जब तक बेबी जी अच्छे हैं इस प्रकार की बातें मत ही किया करो थे।
माँ जी,
ये बावड़ी।
सबके सब मतलब ही है यहाँ पे, सब मतलब ही है। किसी को भी हमसे कोई मतलब नहीं है। मतलब है तो सिर्फ सिर्फ हमारे पैसों से। इज्जत, जज्बात, रिश्ते ये सब बस एक दिखावा है हमारी प्रॉपर्टी पाने का। रेणुका आंटी बिल्कुल ठीक कहती थी, बिल्कुल ठीक कहती थी। एक हम ही है जो इन सबकी नीयत नहीं पहचान पाए। हम चाहे कुछ भी कर ले इन लोगों के लिए, कुछ भी। जैसा रघु है वैसे ही उसके परिवार वाले, कोई भी विश्वास के लायक नहीं है।
बेबी जी, थाके वास्ते कॉफी लाई हूँ, थाने घनी पसंद है ना कॉफी?
बेबी जी, रघु की बापू की बात का बुरा मत मानियो, वो तो बस जो मुंह में आए बिना सोचे समझे बोल देवे हैं। सच्ची बात तो ये है बेबी जी कि हम सब आपकी घनी इज्जत करते हैं।
बस कीजिए, आप जितनी इज्जत हमारी करती हैं ये हम सुन चुके हैं, अब और दिखावा मत करिए।
अरे नहीं नहीं बेबी जी, थे गलत समझ रहे।
गलत? हम गलत समझ रहे हैं। रघु अपनी चाल चलता रहता है। बाबूजी के लिए हम सिर्फ एक पैसा पाने का रास्ता है। उनकी नजरों में हमारी कोई इज्जत नहीं है और ना ही हमारे जज्बातों की। और अगर उनमें और आप में कोई फर्क है तो वो सिर्फ इतना कि वो जो मुंह में आए वो बोल देते हैं और आप छुपाना जानती हैं।
नहीं बेबी जी, यो सच को नहीं है। सच्ची बात तो यह है कि हम आपसे घना प्यार करें।
बस कीजिए माँ, बस कीजिए। ये सब बस एक दिखावा है आपके प्यार का। आज ये झूठी इज्जत हमें सिर्फ इसीलिए दी जा रही है क्योंकि हमारे पास आज पैसा है, वरना ये कॉफी लेकर आती है आप हमारे लिए। अरे घर में घुसने तक नहीं देते आप लोग हमें। अब सबके सब बस चेहरे पे चेहरा लगा के घूम रहे हैं। ना तो आपकी मुस्कान असली है और ना ही आपके आंसू।
बेबी जी, ये आप कैसे बात कर रही हैं माँ से? माँ आपकी इतनी इज्जत करती हैं, आप ऐसे बात करेंगे इनसे?
तुम सबके सब किसी की इज्जत नहीं कर सकते, सिर्फ इज्जत करने का ढोंग करते हो, और ढोंगियों से हम ऐसे ही बात करते हैं।
बेबी जी देखिए, मैं आपकी नाराजगी समझ रहा हूं, आप कुछ भी कहिए मैं बर्दाश्त कर लूंगा, लेकिन माँ की बेइज्जती नहीं। आप माँ से ऐसे बात नहीं कर सकते। आप प्लीज माँ से माफी मांगिए।
माफी मांगे? किस बात की माफी मांगे? किसी भी हाल में माफी नहीं मांगेंगे।
बेबी जी देखिए, आप बात को बढ़ा रही हैं। आपने माँ से ठीक से बात नहीं की, आप माँ से माफी मांग लीजिए।
रघु तू चल अठे से, तू चल, मैं कोई नाराज नहीं हूँ बेबी जी से, चल।
नाराजगी तो हमें है, और माफी गलती की मांगी जाती है, सच बोलने की नहीं। हम माफी नहीं मांगेंगे।
कोई बात नहीं बेबी जी, ते बस शांत रहो। चल चल अठे से रघु, चल चल।
माँ, जब तक कि आपसे माफी नहीं मांगती मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा माँ। बेबी जी आपको माफी मांगनी पड़ेगी।
अच्छा, अगर हम माफी नहीं मांगेंगे तो क्या करोगे तुम? क्या करोगे बताओ? बोलो ना। आज तुम्हारे परिवार की बेइज्जती हो रही है तो तुम्हें बहुत गुस्सा आ रहा है कि तुमने बेइज्जती की थी, वो हमारे सगे भाई हैं।
तो फिर भी तुम्हारी सौतेली माँ है।
बेबी जी,
पागल हो गया कहीं? बेबी जी पर हाथ उठाएगा तू? बेबी जी पर हाथ उठाएगा? यूं सिखाया मैंने थने, शर्म कोनी आवे थने? बेबी जी हमें माफ कर दो।
लगाइए हमें, चले जाइए यहाँ से, चले जाइए। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई हम पर हाथ उठाने की? हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी?
चल रघु, चल अच्छे से।
धुंधला धुंधला मौसम, सूखी पलकें हुई नम, क्या खुद को समझाए हम जीत नहीं पाए अपनी कमजोरी से। दो दिल बंधे बंधे एक डोरी से, दो दिल बंधे बंधे एक डोरी से, दो दिल बंधे बंधे एक डोरी से,
बहुत जोर आ गया है थारे हाथों में। बेबी जी पर हाथ उठाएगा तू? बेबी जी पर क्या गलत बोल दिया बेबी जी ने? क्या गलत बोला? यो थारी माँ सौतेली तो है, सौतेली को सौतेली बोला तो क्या गलत बोला? क्या करूं मैं आज मंद बुद्धि को?
मेरा हमारे घर में खुशी टिकती का है नहीं। शाम तक हम लोग कितने खुश थे। बेबी जी कितना गलत सोचती है हमारे बारे में।
माते चिंता मत ही करो, बेबी जी ने कुछ गलतफहमी हो गई है। मैं बात करती हूँ उनसे, सब ठीक हो जावेगा माँ, सब ठीक हो जावेगा।
बेबी जी मैं थाने जाने को नहीं दूंगी। रघु की गलती के लिए हम माफी मांग रहे हैं, लेकिन ते घर छोड़ के मत जा बेबी जी।
अब हमारा यहाँ और रुकने का सवाल ही नहीं उठता। हम जा रहे हैं अपने असली घर, सब हमारे अपने हैं।